दोस्तो आज हम फिर से एक घटना के माध्यम से कुछ इंगलिस सेंटेंसेस को बनाना सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तीन सदस्य ग्रोह जिसने कथित रूप से मंगलवा रात पैसे के विवाद में एक व्यक्ति का अपहरण कर लिया तीन सदस्य गिरोह तीन मेंबर गैंग विच एलेजडली जिसने कथित तौर पर यानि कि जिन पर आरोप है Which allegedly kidnapped, kidnapped means आपरहण करना Which allegedly kidnapped a man over a money dispute on Tuesday night Over a money dispute means पैसे के विबाद को A three member gang which allegedly kidnapped a man over a money dispute on Tuesday night अगले sentence की तरब चलते हैं उन्होंने इंस्पेक्टर मोहंदास पर तब हमला किया जब उनकी टीम मौके पर पहुँची They attacked inspector मोहंदास when his team rushed to the spot Attacked means हमला करना They attacked उन्होंने हमला किया किस पर? इंस्पेक्टर मोहंदास पर कब when his team rushed to यानि की भागी उनकी टीम उस मौके पर पहुँची Rushed to the spot अगला sentence है हाला कि अन्य पुलिस कर्मियों ने सभी तीन संदिक्दों को पकड़ लिया और उनसे कार जब्त कर ली However, other police personnel secured all three suspects and seized the car from them Seized करना means पकड़ लेना Seized the car means car जब्त कर ली From them अगले sentence की तरफ चलते है संदिक्दों की पहचान ठाने के रंजीत जिसकी उमर 48 years है उनके बेटे प्रेम 27 और मुंबई के अमर 25 के रूप में की गई The suspects were identified as रंजीत of ठाने, इससन प्रेम and अमर of मुंबई Suspects means संदिक्द, suspects were identified Identified means उन्हें पहचाना गया So the suspects were identified as रंजीत of ठाने, इससन प्रेम and अमर of मुंबई रंजीत 1995 में एक बंविस्फोट मामले का आरोपी है रंजीत is an accused in a bomb blast case in 1995 Accused means आरोपी होना So रंजीत is an accused, रंजीत आरोपी है In a bomb blast case, यानि कि बंविस्फोट के मामले में वो आरोपी है अगला sentence वह मंगलवार को अपने बेटे और दोस्तों के साथ मामले में मुगदमे के लिए उपस्थित हुआ था He appeared, appear होना means उपस्थित होना He appeared for trial in the case on Tuesday with his son and friends अगले sentence की तरफ चलते हैं ग्यारा बजे के आसपास वह मलाड पूर्व में मुंबई के राकेश यादव से मिले क्योंकि उसने यानि कि जो बादवाले ने 10 लाक रुपए उधार लिये थे So around 11 पीम He met one राकेश यादव of मुंबई in मलाड इस्ट As the letter had borrowed 10 लैक Later means बादवाले ने यानि कि वो जिससे मिले उसने 10 लाक रुपए उधार लिये थे So उधार लेना means borrow करना So the letter had borrowed दूसरे बादवाले ने उधार लिये थे 10 लाक रुपीज अगला sentence चुकि राकेश ने पैसे वापस करने के लिए कुछ और समय मांगा इसलिए रंजीत ने उस पर हमला किया और उसका अपरहन कर लिया Since राकेश sought some more time to return the money यानि कि पैसे वापस करने के लिए कुछ और समय मांगा रंजीत attacked him रंजीत ने उस पर हमला कर दिया और उसका अपरहन कर लिया अगला sentence रागीरों के पुलिस कंट्रोल रूम को सूचना देने के बाद पुलिस स्टेशन के करमचारी मौके पर गए After passers by Passers by means जो रागीर थे जो आसपास से गुजर रहे थे After passers by alerted police control room Personal from police station Personal means जो वहाँ के करमचारी है Personal from police station Went to the spot यानि की मौके पर गए यानि उस spot पर उस स्थान पर गए अगला sentence Inspector और रंजीत के बीच एक बहस शुरू ही An argument ensued between the inspector and रंजीत उसके लोगों ने अधिकारी पर हमला किया His men attacked the official अन्य करमियों ने लोगों को काबू किया और उन्हें police station ले आए Other personnel overpowered the men and brought them to police station Thank you so much I hope you enjoyed it Thanks a lot